नमस्ते, मैं अभिनव स्वागत करता हूँ आपका Lighthouse Souls से। क्या आपको extreme mood swings होते हैं? हाँ, extreme mood swings, कभी बहुत हाई, एकदम आप बहुत ही खुश हो गए हो, कभी एकदम आपको डिप्रेसिंग लगता है, और क्या ये रेकरिंग बेसिस पे आपको होते हैं? क्या इससे आपकी लाइफ इम्पैक्ट होने लगी है? तो ये साइंस हो सकते हैं बाइपोलर डिसऑर्डर के, ठीक है? तो बाइपोलर डिसऑर्डर एक mentalhealth कंडीशन है। अ, इस पे मैंने जस्ट कुछ जो भी रिसर्च करके अ, मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए हैं, तो वो मैं शेयर करना चाहता हूँ। आप अपने आप को इससे थोड़ा सा एक असेस कर सकते हो कि आपको बाइपोलर डिसऑर्डर है कि नहीं। अ, देखो, पहले इसको बोलते थे, इसका पहला नाम इसको बोलते थे मैनिक डिप्रेशन, ठीक है? मैनिक डिप्रेशन इसको बोलते थे, अब इसको बोलते हैं bipolar, अ, bipolardisorder। इसमें extreme mood swings होते हैं, जिसमें इमोशनल या तो हाई में होगा, जिसको मेनिया या हाइपोमेनिया बोलते हैं, या फिर लोज होते हैं जो कि डिप्रेशन होता है, ठीक है ना। ये अनप्रिडिक्टेबल होता है, आप इसको बिल्कुल भी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि कब आप हाई जाओगे और लो जाओगे। अ, जब आप डिप्रेस्ड होते हो तो आपको बहुत सैड, होपलेस लगता है। जब आपको मेनिया या हाइपोमेनिया होता है तो आपको बहुत यूफोरिक, फुल ऑफ एनर्जी, और आप थोड़े गुस्से में भी होते हो। ये सारे mood swings से होता क्या है, ये आपका स्लीप को इफेक्ट करता है, energy, activity, judgement, behaviour, thinking ability, सोच नहीं सकते बराबर से, ठीक है ना। बाइपोलर डिसऑर्डर ऐसा बोलते हैं कि लाइफ लॉन्ग कंडीशन है, बट आप इसको बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हो by following a treatment plan, ठीक है। इसमें मेडिकेशंस के थ्रू, साइकोलॉजिकल काउंसलिंग, साइकोथेरेपी और साइड बाय साइड आप अपनी हीलिंग भी कर सकते हो। अलग-अलग मोडालिटीज़ जैसे माइंडफुलनेस है, ई एफ टी है, मेडिटेशन है, इन सबसे आप नेचुरली भी उसको हील कर सकते हो, ठीक है ना। थोड़े से सिम्टम्स देख लेते हैं। मैनिक सिम्टम्स मतलब जब यूफोरिक जो सिम्टम्स रहते हैं, एबनॉर्मली आप खुश हो, जंपी हो, ठीक है, बहुत बहुत उछल रहे हो, ठीक है, इंक्रीज एक्टिविटी, बहुत ज़्यादा एंथुजियाज्म और agitation, exaggerated sense of wellbeing, बहुत ही खुश, मतलब सभी बहुत अच्छा है, बहुत euphoria, decrease need of sleep, सोते कम हो बिकॉज आपको सोने की ज़रूरत ही नहीं पड़ रही, आप इतने खुश हो। अनयूजुअल टॉक टॉकेटिवनेस, बहुत ज़्यादा ही टॉकेटिव हो रहे हो, सामने वाला आपको समझ भी नहीं पा रहा बट आप कुछ ज़्यादा ही बोल रहे हो। बहुत रेसिंग थॉट्स, माइंड में बहुत फटाफट फटाफट थॉट्स चल रहे। डिस्ट्रैक्टेबिलिटी मतलब बार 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 आप डिस्ट्रैक्ट हो रहे हो। पुअर डिसीजन मेकिंग मतलब आप डिसीजन में गलत डिसीजन ले रहे हो, जल्दीबाजी में बाइंग स्प्रीज मतलब फटा मतलब शॉपिंग कर रहे हो, खूब सारी शॉपिंग कर रहे हो, सेक्सुअल रिस्क ले रहे हो, जैसे वन नाइट स्टैंड कर रहे हो अन अननोन स्ट्रेंजर्स के साथ में, या कोई गलत इन्वेस्टमेंट्स पूरे स्टॉक मार्केट्स में रॉन्ग इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हो। तो ये हो गया मैनिक सिम्टम्स जो आप एकदम यूरोफोरिक। देन डाउन सिम्टम्स आते हैं। डाउन सिम्टम्स मतलब आप डिप्रेस्ड हो गए हो पूरा तरह से, पूरी तरह से सैड, एम्प्टी, होपफुल, रो रहे हो, ठीक है। देन लॉस ऑफ इंटरेस्ट और no no pleasure at all, कोई भी एक्टिविटी में, किसी चीज़ में, मतलब डिप्रेशन, हाँ, आपको कुछ मन नहीं लगता है, वेट लॉस हो रहा है, सिग्निफिकेंट वेट लॉस, बिना डाइटिंग के वेट लॉस हो रहा है।
इंसोम्निया हो रहा है या या तो इंसोम्निया हो रहा है या बहुत ज़्यादा सो रहे हो, रेस्टलेसनेस हो रहा है या स्लोड बिहेवियर, धीरे हो गए हो, फटीग हो रहा है, लॉस ऑफ एनर्जी फील कर रहे हो, वर्थलेसनेस फील कर रहे हो कि मतलब अनवर्दी फील कर रहे हो, ठीक है, या गिल्ट, आपके अंदर गिल्ट और रिग्रेट, ये सब, ये सारी चीज़ें ऊपर आ रही है, या डिक्रीज्ड एबिलिटी ऑफ थिंक, आप बराबर से सोच नहीं पा रहे, बराबर से डिसीजन नहीं ले पा रहे, और एक्सट्रीम केसेस में आप ये भी you may be thinking about committing suicide और प्लानिंग या इवन अटेम्प्टिंग सुसाइड, ठीक है। तो ये मैनिक, मैनिक सिम्टम्स भी मैंने बता दिए, डिप्रेशन सिम्टम्स भी बता दिए, ठीक है। तो ये बाइपोलर मतलब it is it goes either way और अनप्रिडिक्टेबल, कभी एकदम mood swings हो रहा है, कभी एकदम डाउन जा रहा है। तो अच्छा, इसमें मैंने एक Self-test दिया है, mentalhealth अमेरिका website है, उस पर एक सिंपल सा एक टेस्ट है, वो टेस्ट से आप एक एटलीस्ट एक समझ सकते हो कि भाई अ, मुझे Bipolar Disorder है क्या। तो वो एक Self-test दिया है। बट मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट बोलूँगा, अगर आपको ये सिम्टम्स लग रहे हैं अपने अंदर अ, तो या आपके कोई किसी को आप जानते हो, प्लीज़ कंसल्ट अ साइकेट्रिस्ट, ठीक है। साइकेट्रिस्ट सुन के आप बिल्कुल भी गुस्सा मत हो जाओ, अ, ये बिल्कुल नॉर्मल है। जैसे हम अपने बॉडी के लिए कार्डियोलॉजिस्ट है, ईएनटी स्पेशलिस्ट है, न्यूरोलॉजिस्ट है, अ, अ, और क्या गैस्ट्रोएंट्रोलॉजिस्ट है, इन सबको कंसल्ट करते हैं ना, वैसे हम अपने माइंड के लिए क्यों नहीं कंसल्ट करते? हाँ, एक बार जाके चेकअप करवा लो, समझ लो, डॉक्टर आपको बता देंगे कि हाँ वो देखो साइकेट्रिस्ट कौन होता है ना, ही और she is very good, very trained holistically, right, physical mental her aspect से आपको चेक करके then they can do a proper diagnosis, ठीक है। डॉक्टर ही डायग्नोसिस कर सकता है, कोई और डायग्नोसिस नहीं कर सकता। तो आप बराबर डॉक्टर से कंसल्ट करो, साइकेट्रिस्ट से एक डायग्नोसिस करवा लो, समझ लो कि आपके is it is it some problem that you need to maybe take some therapy और सम मेडिकेशन। तो जो डॉक्टर की advice है उसको फॉलो करो। मेरा सिर्फ ये रिक्वेस्ट होगा, प्लीज़ इसको छोड़ दो, छोड़ मत दो। क्या होता है, हम इन चीज़ों पे जब एक्ट नहीं करते ना, एक्शन नहीं लेते, वो फिर ख़राब से ख़राब से ख़राब होती है। फिर लाइफ में एक पॉइंट आता है जब हम काफ़ी कुछ चीज़ें खो देते हैं, तब हम समझते हैं कि हमको हमने पहले डॉक्टर को दिखा दिया होता तो आज वर्स नहीं होती। क्योंकि एक लाइफ एक टाइम पे जब आपकी सिचुएशन ख़राब हो जाती है ना, वहाँ से फिर वो एक इरिवर्सिबल स्टेज पे भी चली जाती है, जब वो पूरी तरह ठीक नहीं हो सकती। तो जैसे आपको साइंस लगे आप एक्ट करो। अच्छा, आपके घर में फैमिली में प्लीज़ अवेयर रहो कि आपको किसी को जॉब में किसी को ये प्रॉब्लम है, प्लीज़ इग्नोर मत करो, ठीक है। जाओ उससे फ्रेंडली होके बात करो, उसको समझाओ कि ये एक डिसऑर्डर भी हो सकता है। तो माइट एज वेल आप you may want to check, finally उसको चेक कराना नहीं, आप किसी को पकड़ के लेके नहीं जा सकते हो डॉक्टर के पास, बट आप एटलीस्ट उस उसके कान में वो बात डाल सकते हो कि आप you can go and check, You know with a psychiatrist. तो हम सबको इसी तरह ज़्यादा से ज़्यादा mentalhealth अवेयर होना है और mentalhealth वॉरियर्स बन के अपने चारों ओर इस mentalhealth अवेयरनेस को स्प्रेड करना है इन डिसीज़ेस के बारे में, ठीक है। सो, इसके बारे में मैंने आपको बता दिया है और आई होप ये आपको वीडियो यूज़फुल लगा होगा। आपको लगता है किसी को कोई आ, किसी को ऐसे आपके फैमिली मेम्बर्स या किसी को प्रॉब्लम है तो ये मेरा वीडियो उनको फॉरवर्ड कर दो, ठीक है। तो they can check out for themselves, ठीक है। और अपने को अपना काम करना है, ठीक है। बाद में वो उस पर है, अगर वो तो नेगेटिवली भी ले लेता है कोई प्रॉब्लम नहीं। आपके अंदर कॉन्शियसनेस में गिल्ट नहीं रहना चाहिए कि मैंने उसको बोला नहीं, ठीक है। और आप उतना ही कर सकते हो, आप किसी को बाकी उसके आगे फोर्स नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपको यूज़फुल रहा हो। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you and God bless you. Thank you.